नमस्कार, गुड इवनिंग। Competition Community के कॉम्प्रिहेंसिव current affairs प्रोग्राम में मैं पुखराज करता हूं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत। पिछले वीडियो में क्या किया था तो 12 मई तक के current affairs को देख लिया था। इस वीडियो के माध्यम से क्या करेंगे तो 13 मई से लेकर 19 मई 2022 तक के current affairs जो हैं छत्तीसगढ़ के, उसका एनालिसिस कर लेंगे प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से और मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो बिना एक भी मिनट वेस्ट करे आ जाता है खाली स्लाइड पर, और खाली स्लाइड पर क्या मिलता है आप सभी को पता है, तो एक साहित्यकार। ठीक है भाई, अब आज की जो साहित्यकार हैं उनके लिए याद रखना, एक महिला है। क्या है? एक महिला। क्या नाम है? उर्मिला। तो उर्मिला जो है ना, असल में वह एक छत्तीसगढ़ी औरत है। तो उर्मिला एक छत्तीसगढ़ी औरत है जिसने क्या करवा के रखा है? गोदना करवा रखा है। और वो क्या लड़ती है? तो महाभारत है। महाभारत अच्छे से नहीं लिखा है जी, महाभारत लड़ती है। समझ में आया? तो उर्मिला एक छत्तीसगढ़ी औरत है, गोदना करवाई है, क्या लड़ती है? महाभारत। ठीक है, साहित्यकारा जो है उनका नाम पूर्ण करते हैं, नाम है उर्मिला शुक्ला जी। छत्तीसगढ़ी भाषा में इनकी तीन रचनाएं। पहला क्या है? तो है छत्तीसगढ़ के औरत। छत्तीसगढ़ के औरत, ये क्या है? तो ये ना एक काव्य संग्रह है। अगला क्या है? गोदना। याद रखना, गोदेना टाइप दिख रहा होगा, गोदना है। गोदना के फूल, गोदना के फूल जो है ना, ये एक कहानी संग्रह है। फिर क्या है? महाभारत। तो याद रखना ये है महाभारत माँ दुर्पति। महाभारत में दुर्पति जो है ना, ये असल में एक खंड काव्य है। तो अभी तक क्या देखे हो? उर्मिला छत्तीसगढ़ी औरत है, गोदना करवाई है, महाभारत लड़ती है। तो उर्मिला से साहित्यकार का पूरा नाम क्या है? उर्मिला शुक्ला। छत्तीसगढ़ी भाषा में इनकी क्या क्या रचनाएं हैं? तो पहला देखे हैं औरत से छत्तीसगढ़ के औरत, जो कि क्या है? काव्य संग्रह है। गोदना से क्या है? गोदना के फूल कहानी संग्रह है। महाभारत, तो महाभारत में दुर्पति जो कि क्या है? एक खंड काव्य है। अब यहाँ पर खत्म नहीं हुआ। अब ये जो उर्मिला शुक्ला जी हैं ना, इन्होंने क्या किया तो 21वीं सदी जो है इसमें इन्होंने हिंदी का भी क्या संभाल रखा है?
मोर्चा। 21वीं सदी में क्या संभाल रखा है? हिंदी का भी मोर्चा। तो अब यहां से इनका या इनकी जो भी रचना देखेंगे वो सब किस में है? तो हिंदी भाषा में। तो लाले में लिख दूं क्या? दिख रहा है क्या? लाल दिख रहा है। चलो, 21वीं सदी से क्या है? तो है 21वीं सदी के द्वार पर। 21वीं सदी के द्वार पर ये क्या है? तो एक काव्य संग्रह है। ठीक है, फिर हिंदी, तो हिंदी से भी एक रचना है, देखते जाइएगा क्या है। तो है छत्तीसगढ़ी संस्कृति और हिंदी कथा, इधर बगल में लिखता हूं जगह है, कथा के बाद साहित्य। ये क्या है? तो ये एक आलोचना है। मोर्चा से याद रखना, अपने अपने मोर्चे पर, ये क्या है? तो ये है एक कहानी संग्रह। फाइनली क्या है? तो एक याद रखना अलग से, गुल मोहर, ये क्या है? तो ये एक गजल संग्रह। ठीक है, चलो एक बार रिवाइज करा देता हूँ। ठीक, तो ब्लैक कलर से जो लिखा हूँ वो छत्तीसगढ़ी भाषा में है, लाल रंग से जो लिखा हूँ किसमें है? तो हिंदी भाषा में रचनाएं हैं उनकी। ठीक, तो मैंने क्या बताया था, सबसे पहले थोड़ा बड़ा कर लेते हैं इधर से। मैंने बताया था देखो उर्मिला जो है, ठीक है, क्या रंग किया जाए, कुछ अलग रंग किया जाए, हाँ चलो, मैंने बताया था उर्मिला जो है वो छत्तीसगढ़ी औरत है जो गोदना कराती है, महाभारत लड़ती है। फिर मैंने क्या बताया, छत्तीसगढ़ी भाषा में उनकी रचनाएं क्या है, औरत से है छत्तीसगढ़ के औरत, जो कि क्या है, काव्य संग्रह। गोदना से क्या बताया मैंने, गोदना के फूल, जो कि क्या है, कहानी संग्रह। फिर महाभारत से बताया है महाभारत में द्रौपदी, जो कि क्या है, एक खंड काव्य। फिर मैंने आपको क्या कहा, उर्मिला शुक्ला जो पूरा नाम है इन साहित्यकारा का, इन्होंने 21वीं सदी में क्या किया है, तो हिंदी का भी मोर्चा संभाला। तो मैंने कहा यहाँ से जितने भी बताऊंगा वो सब हिंदी भाषा में इनकी रचनाएं हैं। तो 21वीं सदी में क्या है, 21वीं सदी के द्वार पर ये क्या है, तो एक काव्य संग्रह है। अगला क्या है, छत-, <clears throat> Hindi जो शब्द है उससे तो छत्तीसगढ़ी संस्कृति और हिंदी कथा साहित्य। और ये क्या है, तो यह एक आलोचना है। फाइनली मोर्चा से क्या है, अपने अपने मोर्चे पर, जो कि क्या है, एक कहानी संग्रह। और फाइनली मैंने क्या कहा, एक अलग से याद रखना, गुलमोहर, जो कि क्या है, एक गजल संग्रह। ठीक है, साहित्यकार वाला सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है यार, एक से दो क्वेश्चन जो है वो सामान्य रूप से cgpsc पूछ लेता है। चलो अब क्या करते हैं, लास्ट वीडियो के कुछ क्वेश्चंस हैं, उनके आंसर्स को देख लेते हैं। तो राज्य का पहला मिलेट्स कैफे कहाँ खोला जा रहा है, तो रायगढ़ में खोला जा रहा है राज्य का पहला मिलेट्स कैफे। अगला क्वेश्चन क्या था, छत्तीसगढ़ पुलिस का निजात अभियान निम्न में से किससे संबंधित है, तो नशे के विरुद्ध का ये अभियान है, याद आना चाहिए, कोरिया जिला बताया था आपको मैं। अगला है, छत्तीसगढ़ शासन की पहल जो कृष्ण कुंज है वह निम्न में से किससे संबंधित है, याद करो, वृक्षारोपण करना था। ठीक, अगला क्वेश्चन क्या है, हाल ही में मात्स्यिकी महाविद्यालय कबीरधाम का नामकरण किसके नाम से की जाने की घोषणा की गई है, पूनाराम निषाद, ध्यान में आना चाहिए, लास्ट वीडियो में डील किया था। फिर क्या है, छत्तीसगढ़ पुलिस का निजात अभियान निम्न में से कौन से जिले में चलाया जा रहा है, अब भी बता दिया था, देख कोरिया। ठीक है, और फाइनली क्या है, छठवां क्वेश्चन, राज्य का नवीन जो ट्राइबल म्यूजियम है कहाँ खोला जा रहा है, तो नवा Raipur याद है, इसको भी मैंने लास्ट वीडियो में डील करा दिया था। चलिए तो बिना टाइम को वेस्ट करे इस बार के टॉपिक्स पर आते हैं। तो सबसे पहले आपको पता होगा 21 मई 2022 को जो किसान न्याय योजना है उसकी पहली किश्त, तो 2021-22 का जो खरीफ सीजन था उसकी पहली किश्त, आप सभी को पता होगा ये जो किसान न्याय योजना है इसकी राशि 4 किश्तों के माध्यम से क्या की जाती है, दी जाती है। ठीक है, तो इसमें जो आ, कितने किश्त हैं, तो 4 किश्त हैं, बता दिया आप लोग को मैं। अच्छा, इसके बारे में डिटेल देखेंगे, पहले न्यूज़ को देख लेते हैं। ठीक है, तो न्यूज़ क्या कहता है, तो बेसिकली डेट 21 मई को क्यों सिलेक्ट किया गया है, तो भारत के पूर्व प्रधानमंत्री, नाम था क्या इनका, श्री राजीव गांधी जी, इनकी क्या थी, पुण्यतिथि थी, और इसीलिए डिसाइड किया गया कि 21 मई को ही क्या किया जाएगा, ये जो राशि है इसको ट्रांसफर किया जाएगा या इसका अंतरण किया जाएगा। पिछले साल भी 21 मई को ही किया गया था। ठीक है, अब इसके लिए क्या किया गया, जो जिला मुख्यालय है वहां पर कार्यक्रम आयोजित किए गए और कार्यक्रम में बहुत सारे जो जनप्रतिनिधि हैं, विधायक हैं, मंत्री हैं, क्या हुए, शामिल भी हुए। ठीक है, अब थोड़ा सा ना ब्रॉडली समझने की कोशिश करेंगे। अब राजीव गांधी किसान न्याय योजना जो है, ठीक है, इसके तहत क्या किया गया, 21 मई के दिन, खरीफ वर्ष बताया मैंने 2021-22 की जो पहली किश्त है कितना, 1700 करोड़ रुपए, इसकी भुगतान की गई। तो मैं आपको बता दूं वर्ष 2021-22 में लगभग इक्कीस दशमलव सात सात, twenty one point seven seven lakh से अधिक किसानों से क्या हुआ था, इनसे एमएसपी पर धान खरीदी हुई थी। क्लियर है? तो ये किसान क्या होंगे, लाभान्वित होंगे। अब इन किसानों को अप्रॉक्सीमेटली सत्तावन हजार दो करोड़ रुपए जो है वो ट्रांसफर करने थे इस योजना के अंतर्गत। कितने किश्तों में? चार किश्तों में, जिसमें से जो पहला किश्त है वो कितने का आया, अप्रॉक्सीमेटली 1700 करोड़ का। और ये जो किश्त है ये कब दिया गया है, तो 21 मई। समझ में आया? तो 1700 करोड़ जो है 21 मई को, जो कि पहली किश्त थी, कुल किश्त कितनी थी, तो 4 थी। कुल अमाउंट अप्रॉक्सीमेटली कितना करना था, सत्तावन जीरो दो करोड़। कितने किसानों से धान खरीदी हुई थी, तो 21.77 लाख कृषकों से धान खरीदी हुई थी। और ये जो डेटा मैं आपको बता रहा हूँ 2021-22 खरीफ वर्ष का बता रहा हूँ। इसके अलावा सबसे ज़्यादा खरीदी कौन से डिस्ट्रिक्ट से हुई थी, यहाँ लिख दूँ क्या, तो फर्स्ट में क्या था, राजनांदगांव, ये क्वेश्चन पूछता है। और लास्ट में क्या था, तो दंतेवाड़ा। इस क्वेश्चन को भी आपको ध्यान में रखना है। क्लियर है ये? ये क्वेश्चन सीधा प्री में उठा के पूछता है, सर्वाधिक धान खरीदी कहाँ हुई थी। क्लियर है ये? I hope इतनी चीज़ों को आप बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। अच्छा, आ, कहाँ पर लिखूं ये ना, मैं ये वाले स्लाइड पर लिखता हूँ, अच्छे समझिएगा। अब ये ना 21 जो मई का दिन था, इस दिन ना तीन योजना की राशियों का अंतरण हुआ है। एक तो क्या है, राजीव गांधी किसान न्याय योजना, ठीक है। उसके बाद ग्रामीण भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना, और उसके बाद क्या था, तो गोधन न्याय योजना। क्लियर है? अप्रोक्सीमेटली यहां पर 21.77 लाख कृषकों को अप्रॉक्सीमेटली 1700 करोड़ रुपए इसके माध्यम से क्या किया गया, ट्रांसफर किया गया पहली किश्त के रूप में। ठीक, अब ग्रामीण भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना जो है इसमें अप्रॉक्सीमेटली 3.55 लाख जो है वो क्या है, हितग्राही, और इन्हें क्या किया गया है तो लगभग इन्हें 71 करोड़ रुपए क्या किया गया है, ट्रांसफर किया गया। कितना करोड़ रुपए, लगभग 71 करोड़। प्लस इसमें इनकी जो वार्षिक सहायता राशि थी जो कितनी थी पहले 6000, उसको बढ़ाकर कितना कर दिया गया है तो 7000 रुपए कर दिया गया है। गोधन न्याय योजना लगभग इसमें 13 करोड़ रुपए का भुगतान किया गया है गोधन न्याय योजना के लिए। क्लियर है? तो अप्रॉक्सीमेटली सभी कृषक मिला लो, सभी भूमिहीन कृषि मजदूर मिला लो, यहाँ पर बहुत से क्या हैं तो स्व सहायता समूह हैं जिसमें बहुत सारी महिलाएं हैं, तो सभी अगर हितग्राहियों को मिला दो ना तो लगभग 26.68 लाख जो है वो हितग्राही हो जाते हैं जिनको सभी योजनाओं के अंतर्गत पैसा अंतरण किया गया, ट्रांसफर किया गया। और अमाउंट जो है ना वो अप्रॉक्सीमेटली 1800 करोड़ रुपए प्लस हो जाता है। क्लियर है ये? तो आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ये जो तीन योजना है, इन तीन योजनाओं जो हैं उनको कॉम्पोजिटली क्या किया गया है, पैसा ट्रांसफर किया गया है इन तीनों योजनाओं के हितग्राहियों को। ठीक है, अब इस अवसर पर क्या किया भूपेश बघेल जी ने किसानों को क्या किया है भाई, संबोधित किया है। कैसे तरीके से, वर्चुअल तरीके से। ठीक, चलिए अब डाइसेक्ट करते हैं क्वेश्चंस। तो सबसे पहले जो है पहला क्वेश्चन पूछ सकता है कि प्रथम प्रथम जो किश्त थी, फर्स्ट किश्त, वो किस तारीख को जारी की गई, 21 मई। इससे अलावा क्या पूछ सकता है, धान खरीदी कितने कृषकों से की गई थी, ये ऑफिशियल डेटा है। ठीक है, लगभग कितनी खरीदी हुई थी पता है आपको, तो 97.97 लाख टन, लाख टन 97.97, इसलिए न्यूज़ में पढ़ोगे लगभग अंठानवे लिखा होगा। ठीक है, तो संतानवे दशमलव संतानवे लाख टन की खरीदी हुई थी। तो एक क्वेश्चन ये आ सकता है कितनी खरीदी हुई थी। सबसे ज़्यादा आने का चांस क्या है कि फर्स्ट रैंक पर कौन सा जिला था, तो राजनांदगांव है। ठीक है, क्या आ सकता है लास्ट में कौन था, तो ध्यान रखना दंतेवाड़ा है। ठीक, चलिए, आपको अमाउंट नहीं पूछेगा प्री में, तो प्री में इतनी चीज़ें। अब मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से समझते हैं। तो मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से आपको इस योजना के प्रावधान को पूछ सकता है जो किसान न्याय योजना है उसका क्या प्रावधान है। तो ध्यान रखना, इस योजना के अंतर्गत खरीफ सीजन में जो धान उत्पादक कृषक हैं उनको प्रतिवर्ष नौ हजार रुपए प्रति एकड़, मान लो दस एकड़ वाला है तो दस गुणे नौ हजार, नब्बे हजार रुपए, इसकी दर से क्या की जाती है, तो इनपुट राशि, मतलब इनपुट सब्सिडी कह दो या एक तरीके से सहायता राशि दी जाती। तो इस योजना के अंतर्गत सहायता राशि के रूप में या इनपुट सब्सिडी के रूप में क्या किया जाता है, जो धान उत्पादक कृषक हैं उनको प्रतिवर्ष नौ हजार रुपये प्रति एकड़ दिया जाता है। अब ध्यान रखेंगे, खरीफ वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में जिन किसानों ने एमएसपी पर धान विक्रय किया था या एमएसपी पर धान बेचा था, अगर वो धान के बदले ना कोदो कुटकी, गन्ना, अरहर, मक्का, सोयाबीन, दलहन, तिलहन, सुगंधित धान या अन्य फोर्टिफाइड धान, फोर्टिफाइड धान मतलब ऐसा धान जिसमें क्या होता है, विटामिन्स की मात्रा होती है, ठीक है, इसको भी अपन देखे थे कि फसल लेते हैं या कर, क्या करते हैं वृक्षारोपण, तो इनको क्या मिलेगा, दस हज़ार रुपये की इनपुट सब्सिडी मिलेगी नौ हज़ार की जगह। क्लियर? तो सामान्य रूप से नौ हज़ार तो मिलती है, लेकिन जो लोग एमएसपी पे बेचे हैं अब वो चाहते हैं कोदो कुटकी, गन्ना, अरहर, मक्का, सोयाबीन, दलहन, तिलहन, सुगंधित धान या अन्य फोर्टिफाइड धान लगाएं या चाहते हैं कि वृक्षारोपण करें, उनको दस हज़ार रुपये का क्या किया जाएगा, इनपुट सब्सिडी दी जाएगी। अच्छा, प्रति एकड़ की दर से इनपुट सब्सिडी दी जाएगी, ये बता चुका हूं आपको। और एक चीज़ ध्यान रखना है कि ऐसे जो कृषक जो वृक्षारोपण कर रहे हैं उनको तीन वर्षों तक इनपुट सब्सिडी दी जाएगी। इनपुट सब्सिडी कितने वर्षों तक दी जाएगी? सिर्फ तीन वर्षों तक दी जाएगी। तीन वर्ष के बाद क्या होगा, वृक्षारोपण की हो, पेड़ बाढ़ी और बेचू नहीं गा और किसे कर बोला, ठीक है, तो ऐसा भी होगा। मैं टेबल थोड़ा खिसका देता हूँ, मेरे को ना रिकॉर्डिंग करते करते लग रहा है यह, ठीक, तो ध्यान रखना। फिर खरीफ वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस में धान के साथ प्रमुख खरीफ जो फसल हैं उनकी खेती जिन्होंने की है उनको नौ हज़ार रुपये प्रति एकड़ की दर से इनपुट सब्सिडी दी जाएगी। तो ये जो प्रावधान है इसको मेंस में आप यूज़ कर सकते हो पेपर नंबर पाँच में, ठीक है। छत्तीसगढ़ की अर्थव्यवस्था में भी आ सकता है, छत्तीसगढ़ के भूगोल में भी आ सकता है। इसके अलावा और क्या हो सकता है ना, तो इसको आप ऐसे में भी यूज़ सकते यूज़ कर सकते हो, ठीक है। छत्तीसगढ़ में कृषि संबंधित अगर कोई ऐसे आ जाए और उसमें किसी योजना का नाम डालना पड़े तो आप इसको डाल सकते हैं। चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं क्या है भाई। तो इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय देश का पहला कृषि विश्वविद्यालय है जहां पर एनसीसी नेशनल कैडेट कोर का कोर्स जो है वह किया जाएगा, ठीक है। आईजीकेवी की स्थापना ध्यान रखेंगे आप बीस जनवरी उन्नीस सौ सत्तासी।
इसकी स्थापना। अब जो हमारी राष्ट्रीय शिक्षा नीति है नई वाली, इसमें युवाओं का अनुशासन बढ़ाने के लिए, देशभक्ति और लीडरशिप की स्किल्स उनमें डेवलप करने के लिए क्या किया जा रहा है, एनसीसी का जो वैकल्पिक कोर्स है, समझ में आया, उसमें उसे किसमें शामिल किया गया है, तो उच्च शिक्षा हायर एजुकेशन में उसको किया गया है शामिल। और इसके बाद आईजीकेवी इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय ने क्या डिसाइड किया है कि वह इस सत्र से इसे लागू करेगा। समझ में आ गया, ठीक है। इसके अलावा अन्य सरकारी कॉलेज और प्राइवेट कॉलेज में भी एनसीसी जो है उसे वैकल्पिक कोर्स के रूप में दिया जा सकेगा, चुना जा सकेगा। अब आईजीकेवी का फैसला कैसे हुआ है, तो ध्यान रखना आईजीकेवी के कुलपति हैं नए, आपको पता होगा, अपन बताए थे डॉक्टर गिरीश चंदेल, ठीक है। और क्या हुआ, एनसीसी छत्तीसगढ़ के कमांडर हैं ब्रिगेडियर ए के दास, समझ में आया। इनकी एक बैठक हुई और बैठक में डिसाइड किया गया कि आईजीकेवी में ये स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्या है इसमें से, तो इंपॉर्टेंट ये प्री पॉइंट ऑफ व्यू से है, आपको पूछेगा कि देश का कौन सा पहला कृषि विश्वविद्यालय है जहां पर एनसीसी कोर्स जो है उसे लागू किया गया है, स्टार्ट किया गया है, ठीक है भाई। अगला क्या है, हरियाली प्रसार योजना जो है, इससे वृक्षारोपण को क्या मिल रहा है, बढ़ावा। तो हरियाली प्रसार योजना क्या है, तो यह एक ऐसी योजना है जो कि किसको प्रोत्साहित करती है, कृषि वानिकी को। अब कृषि वानिकी क्या है, कुछ नहीं है, कृषि कार्य के साथ वानिकी करना, मतलब फसल तो लगाना, साथ में पेड़ लगाना, झाड़ी लगाना, ताकि पेड़ झाड़ियों का भी फायदा, फायदा मिले उन्हें बेचकर, और फसल का भी फायदा मिले। तो कृषि वानिकी को क्या करती है, ये प्रोत्साहित करती है और हरियाली को क्या करती है, बढ़ाती है, ठीक है। यह योजना लगभग पिछले दो वर्षों से प्रॉपरली नहीं चल रही थी, या सीधा कह सकते हैं बंद थी, किसके नाम से, कोविड के नाम से। अब वापस से इसे क्या किया गया है, स्टार्ट किया गया है। और लोगों को जागरूक करने के लिए एक अभियान चलाया जा रहा है, पौधा हमारा जीवन आपका। समझ में आया, पौधा विभाग देगा लेकिन जीवन आपका सुधरेगा पौधे से। कैसे सुधरेगा समझते हैं। तो देखिएगा, पौधा जो है ना, यह विभाग के द्वारा प्रति हितग्राही 50 से 5000 तक इनको क्या मिल जाएगा, पौधा मिल जाएगा, ठीक है भाई। अब पौधा तो देंगे, इसके अलावा किसानों को निशुल्क कीटनाशक दे देंगे, खाद दे देंगे और रियायती दरों पर क्या देंगे, पौधा दे देंगे भाई, ठीक है। तो कीटनाशक मिल गया, खाद मिल गया, पौधा भी मिल गया, ठीक। और देख रेख के लिए क्या करेंगे, तो आंशिक राशि भी उपलब्ध कराएंगे।
पौधा दे दिए, कीटनाशक दे दिए, फर्टिलाइजर दे दिए, कीटनाशक, पेस्टिसाइड, खाद मतलब फर्टिलाइजर, सब दे दिए, देख रेख करने के लिए राशि भी दे दिए। क्लियर है? तो ये जो पौधा है अब लगभग क्या होगा ना, पाँच से छः साल के बाद प्रति हेक्टेयर, प्रति हेक्टेयर मतलब लगभग 2.47 एकड़ की बात हो रही है, ठीक है, प्रति हेक्टेयर इसमें लगभग 100 टन का उत्पादन होगा और हर टन जो है ना इसमें मोटा मोटा आप मान के चलो साढ़े तीन हज़ार रुपये तक का फायदा हो सकता है। क्लियर है ये? तो आप खुद सोच लीजिए, पाँच से छः वर्ष में पैंतीस सौ गुणे सौ, इतना फायदा प्रति हेक्टेयर लगभग साढ़े तीन लाख आ जाएगा प्रति हेक्टेयर कृषक कमा सकते हैं। वो भी पौधा सरकार से मिल गया। कुछ ऐसे पौधे हैं जो कि रियायती दर पर मिलेंगे, कुछ ऐसे हैं जो फ्री में भी मिल जाएंगे। तो चलो फ्री वाले ले लिए या रियायती दर पे ले लिए तो सस्ता है, या फ्री में पौधा मिला है, निःशुल्क कीटनाशक मिला है, खाद मिल गया निःशुल्क। इसके अलावा क्या हो रहा है, तो आपको देख रेख के लिए सरकार ही पैसा दे रही है। तो सब कुछ करने के बाद फायदा कौन कमाएगा? आप, लगभग साढ़े तीन लाख रुपए प्रति हेक्टेयर। तो इसलिए मैंने क्या कहा, यह जो योजना है ये क्या करेगी, तो यह न सिर्फ हरियाली को बढ़ाएगी बल्कि कृषकों को आर्थिक रूप से भी क्या करेगी, सशक्त करने का काम यह योजना करने वाली है। क्लियर है? प्री के माध्यम से देखेंगे तो क्या क्वेश्चन आ सकता है, हरियाली प्रसार योजना कौन से विभाग द्वारा चलाई जाती है, तो याद रखना वन विभाग के द्वारा। फिर पूछ सकता है पौधा हमारा जीवन आपका अभियान किसके द्वारा चलाया जा रहा है या किसके अंतर्गत, तो बताना हरियाली प्रसार योजना के अंतर्गत। क्लियर है? मेंस में सीधा आपको थर्टी वर्ड्स में बोल देगा या सिक्सटी वर्ड्स में बोल देगा, ये जो हरियाली प्रसार योजना है इसका उद्देश्य बताइए। ठीक है, तो बता देना भाई कृषि वानिकी को प्रोत्साहित करना, बढ़ावा देना, हरियाली को बढ़ाए जाने के लिए योजना है जिसमें कि कृषक जो है आर्थिक रूप से और क्या हो सकेंगे, सशक्त हो सकेंगे। सरकार के द्वारा क्या की जाएगी, रियायती दरों पर पौधा उपलब्ध कराया जाएगा, खाद कीटनाशक दिया जाएगा, <clears throat> ठीक है, और देख रेख के लिए अनुदान राशि भी दी जाएगी। क्लियर है? तो ये पूरा योजना हो जाएगा आपका कौन सा, हरियाली प्रसार योजना। चलिए अब नेक्स्ट क्या है, तो राज्य में बच्चों के लिए संजीवनी साबित हो रही है राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम चिरायु। तो ये राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम चिरायु लगभग 2014 से छत्तीसगढ़ में क्या किया गया, स्टार्ट किया गया। अब इसके माध्यम से आप समझिएगा बेसिकली होता क्या है। तो बेसिकली मैं आपको बता दूं कि ऐसे बहुत से बच्चे हैं जो कि गंभीर बीमारियों के साथ जन्म लेते हैं या उनमें क्या होता है, कुपोषण होता है, और अगर लंबे समय तक इसे ध्यान नहीं दिया गया तो यह बीमारी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, कई बार जानलेवा भी साबित होती है। तो इसके लिए सरकार क्या कर रही है, जन्म से 18 वर्ष तक के जो बच्चे हैं जो कि किसी भी गंभीर बीमारी से पीड़ित हैं, उनका क्या किया जा रहा है, निःशुल्क उपचार कराया जा रहा है। और इस योजना के अंतर्गत चौवालीस, फोर्टी फोर तरह की बीमारी का निःशुल्क जांच और उपचार, तो जांच भी होगी और उपचार करने का क्या है प्रावधान। अब इस योजना के तहत वर्ष 2021-22 में राज्य में अब तक 18,288 जो बच्चे हैं उनका उपचार हो चुका है। क्लियर है इंपॉर्टेंस क्या है? तो मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है ये। आपको पेपर नंबर 5 जो है उसमें 30 वर्ड्स में चिरायु, चिरायु जो कार्यक्रम है उसके बारे में लिखने को आ सकता है, बताइएगा। 2014 में स्टार्ट हुआ है। 18 वर्ष तक के बच्चे जो कि गंभीर बीमारी से पीड़ित हैं उनका निःशुल्क उपचार कराया जाता है, या सीधा बता दीजिएगा 44 तरह की बीमारियों से निःशुल्क जांच एवं उपचार कराया जाता है। ये फिगर याद रह जाए तो ज़रूर लिख दें, नहीं रहेगा तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये ऑब्जेक्टिव है, ऑब्जेक्टिव तो याद रहना ही चाहिए। ठीक है, चलो अब नेक्स्ट देख लेते हैं। तो राष्ट्र में पुरानी पेंशन योजना, राष्ट्र लिख रहा हूँ यार, बोल रहा हूँ यार, छत्तीसगढ़ में ना, तो छत्तीसगढ़ में पुरानी पेंशन योजना जो है उसको क्या किया गया है, लागू किया गया है। तो हमारे यहाँ जो नवीन अंशदायी पेंशन योजना थी, अब ये अंश मतलब तो बेसिकली सैलरी से 10% कटता था, 10% सरकार मिलाती थी, और यही क्या था आपका अंशदायी पेंशन योजना। इसके जगह पर क्या किया जा रहा है, तो पुरानी जो पेंशन योजना है इसको बहाल की जा रही है। अब जो 10% कट रहा था वो कटना क्या हो जाएगा, बंद। तो 1 अप्रैल 2022 से ये कटना क्या हो गया, बंद। और अभी सिर्फ क्या कटने वाला है, तो जीपीएफ, तो लगभग 12% जीपीएफ इतना ही कटेगा, वो भी किसका, बेसिक सैलरी का। तो बेसिक जो सैलरी है उसमें जीपीएफ बस कटेगा 12%, बाकी ये जो 10% सैलरी कटता था 1 अप्रैल 2022 इसे ख़त्म कर दिया गया। तो ये जो अंशदायी वाला स्कीम था ये क्या हो गया है, बंद। और ध्यान रखना इसको लागू या बहाल कब से की गई है इस योजना को, तो 1 नवंबर 2004। डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको प्री में सीधा उठा के पूछेगा कि ये जो पुरानी पेंशन योजना है उसे किस डेट से बहाल किया गया है, तो याद रखना 1 नवंबर तो हमारे राज्य का स्थापना दिवस है और 2004 वर्ष याद रखना। ठीक है, तो इसके लिए क्या हो गया है, राजपत्र आ चुका है। तो भविष्य निधि, सामान्य भविष्य निधि, यही क्या है आपका जनरल प्रोविडेंट फंड जीपीएफ। तो सामान्य भविष्य निधि जीपीएफ और पेंशन के लिए क्या होगा, एक अलग से संचालनालय, समझ में आया, एक अलग से संचालनालय होगा। ठीक, ध्यान रखना पुरानी पेंशन योजना पहले ही राजस्थान में क्या हो चुकी है, स्टार्ट हो चुकी है। तो ये पहला राज्य है भारत का। छत्तीसगढ़ क्या होगा, दूसरा राज्य जहां पर ये पुरानी पेंशन योजना क्या की गई है, लागू की गई है। तो ध्यान रखना बेसिक सैलरी में से जीपीएफ का 12% कटेगा। आप जो पूरी सैलरी 10% कटता था 1 अप्रैल 2022 से इसे क्या कर दिया गया है, बंद किया गया है। और 1 नवंबर 2004 से इसे लागू किया गया है या बहाल किया गया है, कौन सा पुरानी जो पेंशन योजना है उसे। ठीक है, तो प्री पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। विविध, अब विविध में देख लेते हैं तो योगासन, तो योगासन में प्रकाश और प्रभाकर छत्तीसगढ़ का प्रतिनिधित्व करेंगे। ध्यान रखना, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 जो कि कहाँ होने वाला है, तो हरियाणा में होने वाला है। इसमें पहली बार क्या किया गया है, योगासन को शामिल किया गया है और छत्तीसगढ़ के प्रभाकर सिंह और प्रकाश कुमार साहू जो है वो अपनी प्रतिभा क्या करेंगे, उसमें प्रदर्शन करेंगे। खेलो इंडिया यूथ गेम्स जो है उसमें जाएंगे, योगासन वाला जो कैटेगरी है उसमें छत्तीसगढ़ की ओर से भाग लेंगे। ठीक है, अगला है शाश्वता जिन राजेंद्र सूरी गुरु मंदिर नगपुरा दुर्ग। आप सभी को पता होगा छत्तीसगढ़ में नगपुरा जो है ना जैन धर्म से संबंधित एक बहुत इंपॉर्टेंट तीर्थ है ये। इसको ऑलरेडी और क्या कहा जाता है, वासघ्रम पार्श्व तीर्थ भी कहा जाता है। यहाँ पर और क्या है, तो नागदेव मंदिर है। क्लियर है, नागदेव मंदिर, नागदेव मतलब ये पार्श्वनाथ से ही संबंधित है। अब यहाँ पर एक नया मंदिर बना है, शाश्वता जिन राजेंद्र सूरी गुरु मंदिर। ध्यान रखना, शाश्वता किसी और को नहीं, ऋषभ देव को ही कहा जाता है। ठीक है ना, तो आपको पता होगा पहले जैन तीर्थंकर थे, तो यहाँ पर ऋषभ देव, चंद्रप्रभ, वीरसेन और वर्धमान की मूर्तियां एक साथ स्थापित की गई है इस मंदिर में। और यह ऐसा पहला मंदिर है छत्तीसगढ़ का जहां पर इन सभी देवताओं का मंदिर जो, सॉरी मूर्ति जो है वो एक ही जगह पर क्या किया गया है, स्थापित किया गया है। तो आपको सीधा पूछ सकता है ये जो मंदिर है शाश्वता जिन राजेंद्र सूरी गुरु मंदिर, यह छत्तीसगढ़ में कहाँ पर बना है, तो ध्यान रखना नगपुरा में बना है नया भी ये मंदिर। अगला, छत्तीसगढ़ मॉडल को एक और राष्ट्रीय पुरस्कार। पिछले कुछ, कुछ वीडियो से हम लोग देख रहे थे बहुत सारे श्रमिक कल्याण कार्यक्रम जो है वो आ रहे थे और इसी के लिए नई दिल्ली में आयोजित हुई थी आत्मनिर्भर भारत सम्मेलन। उसमें क्या किया गया है, छत्तीसगढ़ को नेशनल अवार्ड दिया गया है। तो श्रम विभाग के सचिव है श्री अमृत कुमार खलखो जी, ठीक है, उनको प्रशस्ति पत्र जो है वो प्रदान किया गया है, एक सर्टिफिकेट मिला है। ठीक है, उसके बाद सरगुजा जिला जो है ना उसमें एक ग्राम है, नाम है क्या, रोपाखर। और इस रोपाखर में क्या बनाया जाएगा, बायोडाइवर्सिटी पार्क बनाया जाएगा। क्लियर है। तो मंत्री जी हैं श्री अमरजीत भगत, पता ही है आपको, खाद्य नागरिक आपूर्ति एवं उपभोक्ता संरक्षण मंत्री। इन्होंने मैनपाट विकासखंड के अंतर्गत एक ग्राम है, नाम है क्या, रोपाखर। अब इस गांव में बायोडाइवर्सिटी पार्क का क्या किया है, उद्घाटन कर दिया है। पूरा डेवलप अभी तक नहीं हुआ है, डेवलप करने में लगभग एक करोड़ की राशि जो है, राशि जो है वह लग जाएगी। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्या है, Raipur में होगा ऑल इंडिया महापौर सम्मेलन। तो अभी 112वां ऑल इंडिया महापौर सम्मेलन जो है कहाँ हुआ? कानपुर में। आरएमसी Raipur म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के महापौर कौन है? तो एजाज ढेबर जी हैं। उन्होंने प्रस्तावित किया कि अगला सम्मेलन छत्तीसगढ़ की राजधानी कहाँ? Raipur, उसमें की जाए। छत्तीसगढ़ की राजधानी प्रैक्टिकली तो नवा Raipur है, ठीक है, लेकिन इन्होंने प्रस्तावित किया है कि इसे Raipur में किया जाए, ठीक। तो इस पर ऑल इंडिया महापौर संघ जो है उसने अपनी सहमति दे दी गई और 113वां जो सम्मेलन होगा कहाँ होगा? वो Raipur में होगा। क्लियर है? तो ये प्री के इम्पोर्ट प्री के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ देगा आपको कि ये जो 113वां ऑल इंडिया महापौर सम्मेलन है वह कहाँ पर होने वाला है। 112वां भी पूछ सकता है कहाँ पर हुआ था करके, ठीक है। अब मनरेगा के जो रोजगार सहायक हैं, जिनका मानदेय पहले कितना था, तो इनका मानदेय लगभग पाँच छः हज़ार रुपये, रेन्यूमरेशन पाँच छः हज़ार रुपये था, उसको बढ़ाकर कितना कर दिया है? तो हमारे मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल जी ने इसे बढ़ाकर 9,540 रुपये कर दिया है। क्लियर है? तो प्री में पूछ सकता है मानदेय कितना बढ़ गया है करके। और फाइनली Raipur की वाची परीख, ठीक है, ये बनी है क्या? मिस टीन यूनिवर्स में सेकेंड रनर अप, ठीक है। तो दुबई में आयोजित हुआ था मिस टीन यूनिवर्स, उसमें Raipur की वाची परीख हैं, ये आई हैं सेकंड रनर अप। क्लियर? चलिए, तो यहाँ पर जो न्यूज़ है इस बार का वो इतना ही इंपॉर्टेंट था और यहाँ पर ख़त्म हो जाता है। इसके बाद कुछ क्वेश्चंस है, क्वेश्चंस को देख लेते हैं। राजीव गांधी किसान न्याय योजना के तहत छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा कितने द्वारा किसानों को धान की फसल के बदले वृक्षारोपण करने पर प्रति एकड़ कितनी इनपुट सहायता दी जाएगी, बताया हूँ। अगला क्वेश्चन क्या है, छत्तीसगढ़ में चिरायु योजना के अंतर्गत कितनी उम्र तक के बच्चों को निःशुल्क जांच एवं उपचार किया जा रहा है? ठीक है भाई। अगला क्या है, पौधा हमारा जीवन आपका अभियान जो है किस योजना के तहत चलाया जा रहा है, देख ही चुके हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय में किस कोर्स की पढ़ाई करने वाला देश का पहला कृषि विश्वविद्यालय बनेगा? ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन क्या है, हाल ही में निम्न में से किस जिले में बायोडायवर्सिटी पार्क जो है उसका उद्घाटन किया जा रहा है? और फाइनली लास्ट क्वेश्चन है, मनरेगा के रोजगार सहायकों का मानदेय बढ़ाकर प्रतिमाह कितना कर दिया गया है? ठीक है, तो ये सारे वैल्यूज आपके सामने लिखे हैं। आप लोगों से निवेदन है कि एक बार देखने के बाद ज़रूर इन क्वेश्चंस का आंसर मुझे करें। चलिए, तो इस वीडियो को रखते हैं यहीं तक और आप सभी से मुलाकात होगी मेरे अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you and take care.